Hello everyone, welcome back to this channel. So friends, प्रतिभाशाली और सृजनात्मक बालकों से हम जो है इम्पोर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। सो जल्दी से आ जाइए और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पहला क्वेश्चन जो है, प्रतिभाशाली बालक शारीरिक विकास, शैक्षणिक उपलब्धि, बुद्धि और व्यक्तित्व में वरिष्ठ होते हैं। यह कथन निम्नलिखित में से किस विद्वान का है? ऑप्शन है पॉल विटी, टर्मन, कॉल्सनिक या डी हॉर्न। तो फर्स्ट आंसर जो है, ये डेफिनेशन किसकी है? तो आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा, आप वीडियो को पॉज कर लीजिए। राइट आंसर होगा यहाँ पर टर्मन। डी हॉर्न और कफ की सूची के आधार पर प्रतिभावान बालकों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? सामान्य बुद्धि का प्रयोग अधिक करते हैं, कठिन कार्यों को आसानी से कर लेते हैं, ऐसे बालक सब कुछ आसानी से याद कर लेते हैं या उपरोक्त सभी। आंसर बताइए सेकंड में। तो प्रतिभावान बालकों के संदर्भ में ये बच्चे कैसे होते हैं? सामान्य बुद्धि जो होती है उसका प्रयोग अधिक करते हैं, कठिन कार्यों को भी आसानी से कर लेते हैं और सब कुछ आसानी से याद कर लेते हैं। आंसर सही हो जाएगा यहाँ पर फोर्थ आंसर। प्रतिभाशाली बालकों की विशेषताओं के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो ये कथन है, ऐसे बालक नवीन व्यक्तियों, स्थानों और परिस्थितियों में शीघ्र ही समायोजन कर लेते हैं। ऐसे बालकों में अवधान का विस्तार अधिक नहीं होता है। अवधान यानी अटेंशन का विस्तार अधिक नहीं होता है। तो इनमें से प्रतिभाशाली बालकों के बारे में जो कथन आपका सही है वो बताइए। देखिए, फर्स्ट तो आपका सही हो जाएगा, अवधान का स्तर अधिक नहीं होता, ये गलत है क्योंकि अवधान का विस्तार अधिक होता है। तो सेकंड वाला तो नहीं होगा, तो फर्स्ट वाला होगा। First answer is right. प्रतिभाशाली बालकों के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? ऐसे बालकों की रुचि दूसरों की आलोचना में अधिक होती है। तर्क करने की योग्यता सामान्य बालकों से अधिक होती है। ये बालक सामान्य दृष्टि से भी सुदृढ़ होते हैं या ऐसे बालकों में ज्ञान की जिज्ञासा, मौलिकता तथा दृढ़ इच्छा शक्ति पाई जाती है। तो फोर्थ में सही आंसर क्या होगा? जो सही नहीं है, नहीं है बताना है। तो जो कथन सही नहीं है कि ऐसे बालकों की जो रुचि है वो दूसरों की आलोचना में अधिक होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हेलिंगवर्थ ने प्रतिभाशाली बालकों के पाठ्यक्रम में समृद्धि के लिए क्या कार्यक्रम बताए हैं? आधुनिक भाषाओं का अध्ययन, जीवन गाथाओं का अध्ययन, विशिष्ट या विशेष योग्यताओं में प्रशिक्षण या उपरोक्त सभी।
तो फिफ्थ में आंसर सही हो जाएगा उपरोक्त सभी। प्रतिभाशाली बालकों की शिक्षा शिक्षकों की विशेषताओं के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? समृद्ध ज्ञान एवं सूचना से युक्त होना चाहिए। विशिष्ट प्रशिक्षण एवं प्रमाण पत्र का होना अत्यंत आवश्यक होना चाहिए। बालकों को उत्साहित एवं प्रेरित करने की क्षमता होनी चाहिए या व्यक्तिगत एवं सामाजिक दायित्व का बोध होना चाहिए। तो प्रतिभाशाली बालकों के शिक्षकों की विशेषताओं के बारे में जो कथन सही नहीं है, क्या होगा आंसर? सेकंड आंसर। ठीक है, विशिष्ट प्रशिक्षण एवं प्रमाण पत्र का होना जो है अत्यंत आवश्यक होना चाहिए। अनिवार्य रूप से किसी नई वस्तु का सृजन करना ही सृजनात्मकता है, यह कथन किसका है? सेवन में बताइए, James Trevor, Robert Frost, Torrance या टेलर। आंसर सही है जेम्स ड्रेवर। गिलफोर्ड के सृजनात्मकता के प्रमुख तत्वों में कौन सम्मिलित नहीं है? तात्कालिक स्थिति से परे जाने की योग्यता, अन्य के विचारों में परिवर्तन, आविष्कारात्मक सृजनात्मकता या समस्या की पुनर्व्याख्या। तो एट में आंसर सही हो जाएगा हमारा आविष्कारात, आविष्कारात्मक सृजनात्मकता। ठीक है, टेलर महोदय के सृजनात्मकता के प्रकार में किसको सम्मिलित किया जाता है? नवाचारित सृजनात्मकता, आयातित सृजनात्मकता, अभिव्यक्तात्मक सृजनात्मकता या उपरोक्त सभी। तो वीडियो को पॉज कर लिया करो और इसका आंसर सही हो जाएगा फोर्थ आंसर। सृजनात्मक बालक के परीक्षण के लिए किन तरीकों को अपनाया जाता है? चित्रपूर्ति परीक्षण, वृत्त परीक्षण, टीन के डिब्बे का परीक्षण या ये सभी। तो आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा फोर्थ आंसर, ये सभी। ठीक है, ये प्रीवियस ईयर के पूछे गए क्वेश्चन है। फिल करना है, प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है, सृजनात्मक विचार, दूसरों के साथ झगड़ना, अभिव्यक्ति में नवीनता या जिज्ञासा। इलेवन में आंसर सही हो जाएगा। इसमें पूछा है डैश प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है। देखिए ऐसा नहीं है कि अगर बच्चा प्रतिभाशाली है तो वो क्रिएटिव भी हो, यानी सृजनात्मकता भी हो। तो प्रतिभाशाली तो ऐसा तो नहीं है कि वो दूसरों के साथ झगड़ नहीं सकता, तो ये भी होगा। जिज्ञासा, अभिव्यक्ति में नवीनता, लेकिन सृजनात्मक विचार नहीं होंगे। आंसर सही हो जाएगा फर्स्ट आंसर।
निम्न में से कौन सा बुद्धि बच्चे का लक्षण नहीं है? बुद्धिमान बच्चे का। वह जो लंबे निबंधों को बहुत जल्दी रटने की क्षमता रखता है, वह जो प्रवाहपूर्ण एवं उचित तरीके से संप्रेषण करने की क्षमता रखता है, वह जो अमूर्त रूप से सोचता रहता है या वह जो नए परिवेश में स्वयं को समायोजित कर सकता है। तो बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं है वह जो प्रवाहपूर्ण एवं उचित तरीके से संप्रेषण करने की क्षमता रखता है। ठीक है, फिल करना है। आप एक अति सक्रिय बालक को कैसे सही दिशा में लाएंगे? उसे पहली पंक्ति में बिठाएंगे तथा उस पर कड़ी नज़र रखेंगे, उसे कक्षा के कोने में बैठने की जगह निर्धारित करेंगे, उसे श्यामपट्ट पर या उसे श्यामपट्ट आदि साफ करने का काम देंगे या उपरोक्त में से कोई नहीं। थर्टीन में आंसर जो है हमारा सही होगा, उसे श्यामपट्ट जो है आदि साफ करने का काम देंगे। प्रतिभाशाली होने का संकेत निम्न में से क्या नहीं है? विचारों में सृजनात्मकता, दूसरों के साथ लड़ना, अभिव्यक्ति में अनूठापन या कौतूहल। तो ये यूपी टेट में आया था नवंबर 2011 में। तो प्रतिभाशाली होने का संकेत निम्न में से क्या नहीं है? विचारों में सृजनात्मकता। विद्यार्थी में अवांछित व्यवहार को किंचित परिवर्तित करने में सबसे प्रभावी पद्धति है विद्यार्थी को दंड देना, अभिभावकों के ध्यान में इसे लाना, अवांछित व्यवहार के कारणों को ढूंढना एवं उपचार का प्रबंधन करना या इसकी उपेक्षा करना। फिफ्टीन का राइट आंसर होगा थर्ड आंसर। समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता वातावरण के दोषों, कमियों एवं रिक्तियों के प्रति सजगता विशेष है। रीट जुलाई 2011 में आया था। प्रतिभाशाली बालकों की, सामान्य बालकों की, सृजनशील बालकों की या उपरोक्त में से कोई नहीं। सिक्सटीन में आंसर सही हो जाएगा सृजनशील बालकों की। निम्न में से कौन सा कथन जो है किसी व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य को उत्तम रूप से प्रदर्शित करता है? पूर्ण अभिव्यक्ति, संगीतीकरण, संगतिकरण और सामान्य लक्षण की ओर निर्देशन, मानसिक विकारों का न होना, व्यक्तित्व के विकारों से मुक्ति या उपरोक्त सभी। आंसर सही हो जाएगा फर्स्ट आंसर। विशिष्ट बालकों की शिक्षा हेतु शिक्षक को ध्यान देना चाहिए अपने पहनावे पर, अनुशासन पर, व्यक्तिगत आवश्यकताओं व समस्याओं पर या पाठ्यक्रम पर।
तो विशिष्ट बालकों की शिक्षा के लिए शिक्षक को ज़्यादा ध्यान देना चाहिए उनकी जो इंडिविजुअल नीड्स हैं और प्रॉब्लम्स पर। सृजनात्मक बालक में निम्न में से कौन सा गुण नहीं पाया जाता? नहीं पूछा है। खोजपूर्ण प्रवृत्ति, अच्छी अंतर्दृष्टि, क्रियाशीलता या सीमित रुचियाँ। तो ऑब्वियस सी बात है, सीमित तो नहीं होंगी, सीमित रुचियाँ, है ना? फोर्थ आंसर is right. निम्न में से कौन सी सृजनात्मकता की विशेषता नहीं है? मौलिकता, उत्पादकता, अपरिवर्तनशीलता या नवीन ज्ञान की खोज। आंसर सही हो जाएगा अपरिवर्तनशीलता। निम्नलिखित में से क्या बच्चों की सृजनात्मकता के विकास में सहायक नहीं है? खेल, भाषण, कहानी लेखन या निर्माण संबंधी क्रियाएँ। आंसर सही हो जाएगा भाषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने का वह मॉडल जो दूसरों की सृजनात्मकता को उत्प्रेरित करता है। बैंकिंग मॉडल, रचनावादी मॉडल, प्रोग्रामिंग मॉडल या इनमें से कोई नहीं। आंसर सही है रचनावादी मॉडल। एक मेधावी छात्र अध्ययन में बेहतर उपलब्धि हासिल नहीं कर पा रहा है, शिक्षक को निम्न में से उसके लिए कौन सी गतिविधि अपनानी चाहिए? पंजाब टेट जुलाई 2011 में क्वेश्चन आया था। उसके बेहतर प्रदर्शन की प्रतिज्ञा, उसकी कम उपलब्धि का कारण पता करना, उसे परीक्षा में कृपांक देना या उसके अभिभावक से कहना कि वह उसे स्कूल से निकाल दे। ट्वेंटी थ्री में आंसर सही होगा कि उसकी जो कम उपलब्धि है उसका कारण पता करना। निम्न में से कौन सा शिक्षार्थियों में सृजनात्मकता का पोषण करता है? अच्छी शिक्षा के व्यवहारिक मूल्यों के लिए विद्यार्थी का शिक्षण, प्रत्येक शिक्षार्थी की अंतर्जात प्रतिभाओं का पोषण करने व प्रश्न करने के अवसर उपलब्ध कराना, विद्यालय जीवन के प्रारंभ से उपलब्धि के लक्ष्यों पर बल देना या परीक्षा में अच्छे अंकों के लिए विद्यार्थियों की कोचिंग करना। आंसर सही हो जाएगा सेकंड आंसर कि प्रत्येक शिक्षार्थी की जो अंतर्जात प्रतिभाएँ हैं उनका पोषण करना और प्रश्न करने के अवसर उपलब्ध कराना। प्रतिभाशाली विद्यार्थी जो हैं स्वभाव के अंतर्मुखी होते हैं, अपनी आवश्यकताओं को दृढ़तापूर्वक नहीं कह पाते, अपने निर्णयों में आत्मनिर्भर होते हैं या शिक्षकों से स्वतंत्र होते हैं। तो प्रतिभाशाली विद्यार्थी जो हैं अपने निर्णयों में आत्मनिर्भर होते हैं। अगला है प्रतिभाशाली शिक्षार्थी को अधिगम योग्य नहीं कर सकते, ऐसे सहयोग की आवश्यकता होती है जो सामान्यतः विद्यालयों द्वारा उपलब्ध नहीं कराए जाते। शिक्षक के बिना अपने अध्ययन को व्यवस्थित कर लेते हैं या अन्य शिक्षार्थियों के लिए अच्छे मॉडल बन सकते हैं। तो ट्वेंटी सिक्स में सही आंसर होगा ऐसे सहयोग की आवश्यकता होती है जो सामान्यतः विद्यालयों द्वारा उपलब्ध नहीं कराई जाती। Second answer is right. Fill करना है, डैश के कारण प्रतिभाशालिता जो है होती है। मनोसामाजिक कारकों, आनुवंशिक रचना, वातावरणीय अभिप्रेरणा, सेकंड और थर्ड का संयोजन। ट्वेंटी सेवन में तो डैश के कारण प्रतिभाशाली प्रतिभाशालिता होती है। मनोसामाजिक कारकों और आनुवंशिक रचना का ये संयोजन है। प्रवाह पूर्णता, व्याख्या, मौलिकता और लचीलापन जो है किसके साथ संबंधित तत्व है? प्रतिभा, गुण, अपसारी चिंतन या त्वरण। तो ये प्रवाह पूर्णता, व्याख्या, मौलिकता, लचीलापन ये किसके साथ होते हैं संबंधित तत्व? तो ये है प्रतिभा। ठीक है, आंसर सही हो जाएगा। प्रतिभा नहीं होगा इसमें, आंसर सही होगा अपसारी चिंतन। अगला है प्रतिभाशाली जो है शिक्षार्थियों को यहाँ फिल करना है से जुड़े प्रश्नों पर अधिक समय देने के लिए कहा जा सकता है। स्मरण, समझ, सृजन या विश्लेषण। आंसर सही हो जाएगा स्मरण। अध्यापक के दृष्टिकोण से प्रतिभाशालिता जो है किसका संयोजन है? सीटेट फरवरी 2015 में ये क्वेश्चन आया था। अध्यापक के दृष्टिकोण से प्रतिभाशालिता जो है किसका संयोजन है? तो ये है उच्च योग्यता, उच्च सृजनात्मकता और उच्च वचनबद्धता। इनमें से कौन सी विशेषता प्रतिभाशाली बच्चों की नहीं है? नहीं है। इनमें से कौन सी विशेषता प्रतिभाशाली बच्चों की नहीं है? उच्च आत्म क्षमता, निम्न औसतीय मानसिक प्रक्रियाएं, अंतर्दृष्टि पूर्वक समस्याओं का समाधान करना या उच्चतर श्रेणी की मानसिक प्रक्रियाएं। थर्टी वन में आंसर सही है निम्न औसतीय मानसिक प्रक्रियाएं। Second answer is right. निम्न में से कौन सी परिस्थिति सृजनात्मकता को बढ़ाने में सहायक होगी? सीखने हेतु सीमित अवसर हों, बच्चों को उत्तर याद करने के लिए कहा जाए, किसी समस्या का समाधान बता दिया जाए या जब बच्चों को स्वयं करके सीखने के लिए अधिक से अधिक अवसर दिए जाएं। तो कौन सी परिस्थिति है सृजनात्मकता को बढ़ाने में सहायक होगी? थर्टी टू में तो जब बच्चों को स्वयं करके सीखने के लिए अधिक से अधिक अवसर दिए जाएँ, ठीक है। बच्चे तब सर्वाधिक सृजनशील होते हैं जब वे किसी गतिविधि में भाग लेते हैं। शिक्षक की डांट से बचने के लिए, दूसरों के सामने अच्छा करने के दबाव में आकर, अपनी रुचि से या पुरस्कार के लिए। थर्टी थ्री में आंसर हमारा सही होगा। थर्ड आंसर सही है, अपनी रुचि से, ठीक है। और ये आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता प्रतिभावान शिक्षार्थी की है? यदि कक्षा की गतिविधि अधिक चुनौतीपूर्ण नहीं होती तो वह कम प्रेरित अनुभव करता है और उब जाता है। वह बहुत ही तुनक मिजाज होता है। वह रस्मी व्यवहार करता है, जैसे हाथ थपथपाना, डोलना आदि। वह आक्रामक और कुंठित होता है। तो प्रतिभावान शिक्षार्थी की है जो विशेषता, वो होगा फर्स्ट आंसर। यदि कक्षा की जो एक्टिविटीज़ है अगर उसको चैलेंजेस नहीं लग रही है, इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, तो वो कम मोटिवेट खुद को फील करता है और बोर हो जाता है, ठीक है। तो ये आज की क्लास के हमारे क्वेश्चन थे, आपके कितने सही हुए हैं आउट ऑफ थर्टी फोर, कमेंट में बताइए। Till then bye bye.